हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। कैसे हो भाई? बढ़िया हो? कैसे चल रही है आपकी तैयारी? बिल्कुल अच्छी चल रही है, चलनी भी चाहिए, जबरदस्त चलनी चाहिए, जोरदार चलनी चाहिए, खतरनाक चलनी चाहिए, धुएंदार चलनी चाहिए, दिन दुगुनी रात चौगुनी चलनी चाहिए और ज़बरदस्त चलनी चाहिए, क्योंकि आंखों में यार मान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, अब मुश्किल है या आसान है, ठान लिया तो ठान लिया, ठान लिया है अब की बार सरकारी नौकरी पार करनी है, ठान लिया है परीक्षा जो भी होगी, जब तक तोड़ेंगे नहीं जब तक छोड़ेंगे नहीं। तो कैसे हो भाई सभी जने? बढ़िया हो? कैसे रही आपकी मकर संक्रांति, है ना? कल मकर संक्रांति का पर्व भी था, हालांकि प्रस्तावित परसों था लेकिन मनाया कल गया था, लेकिन कुछ लोगों ने संडे मंडे जो मनाया है, तो कुल मिला के एक अच्छा पर्व था, पुण्य का पर्व था, दान का पर्व था, धर्म का पर्व था जो आपने मनाया। और आगे है ना और भी ऐसे पर्व आते रहेंगे, लेकिन नौकरी के साथ जो पर्व है उसकी बात ही कुछ होती है, है ना। हाँ तो बिल्कुल हम्म सभी जने एक बार क्लास को शेयर कर दो बेटा। ललिता जी, ममता जी, प्रवीण जी, शंकर जी, महेंद्र जी, जय जी, अजय दौसा जी, है ना। हाँ टाइमिंग अभी चेंज नहीं किया है, है ना। एक्चुअली क्या एक दो दिन मुझे आगे बैच भी चेंजेस करने पड़ेंगे ना, इससे आगे बैच होते हैं तो उसे भी इधर उधर करना पड़ेगा, तो देखते हैं टाइमिंग, है ना, करते हैं। अभी तो सिर्फ ये है सवा छः किया है, थोड़ा पंद्रह मिनट आगे कर दिया है, लेकिन करेंगे ना थोड़ा बहुत जल्दी। मैं आपकी क्लास आठ बजे करने वाला हूँ एक दो दिन में, ठीक है। हाँ तो आज एक नया सेशन है, एक नया अध्याय है, एक नया टॉपिक है, एक नया चैप्टर है, वो है पशु रोग, ठीक है। अब पशु रोग में आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना, क्योंकि ये चीज़ें जो है आपके फील्ड में भी काम आएगी, ठीक है। आगे जब जॉब में आओगे तो फील्ड में भी काम आएगी, और फील्ड के साथ साथ जो है आपके यहाँ पे देखो नस्लें तो क्या होता है कि पशु संपदा में जीके में थोड़ी बहुत सुनी हुई थी, ठीक है, जैसे मुर्रा है, गिर है, आपके सुनी हुई है। लेकिन यदि आपको मुझे हिमोरेजिक सेप्टिसेमिया, यदि आपको पूछे घुमा के रेबीज, रेबीज तो फिर भी सुना हुआ है, है ना, रिंडर पेस्ट, एफएमडी, ऐसे ऐसे रोग है जो अत्यंत टफ है, लेकिन निश्चित रहे बहुत आराम से तभी से पढ़ेंगे। और अब बुक ऑलमोस्ट बच्चों के पास आ चुकी है, ठीक है। हाँ ऑलमोस्ट बच्चों के पास बुक आ भी चुकी है, है ना। हाँ तो ऑलमोस्ट बच्चे जो हैं उनके पास किताब आ चुकी है, तो किताब आने की वजह से क्या है, अब वो किताब सामने रख के मेरे साथ पढ़ सकते हैं। कल परसों खूब मैसेज आए कि बॉस किताब बहुत अच्छी है, कुछ एक दो नेगेटिव मैसेज भी आए कि सर किताब के सारे पन्ने तो कलरफुल नहीं है। सारे कलरफुल नहीं होते बेटा, कलरफुल क्या होते हैं, ब्रीड के होते हैं, नस्ल होती है। अब ये थ्योरी में क्या, अब इस बताओ इसमें क्या मैं कलर भरूं, है ना। जो लिखित प्रोग्राम है, थ्योरी वाला प्रोग्राम, वो कलरफुल नहीं है, वो होता भी नहीं है, है ना। जो मेरे पहले किताब थी सुपरवाइजर की, ये पढ़ी है, एक मिनट देना, है ना, ये किताब है, अब आपको बताऊं ये किताब बहुत बिकी है, है ना, ये ये सुपरवाइजर इसी की तर्ज पे बने है। इसमें भी आप देखेंगे ना तो ये किताब लगभग पचास हजार प्लस बिकी है, ठीक है। इस किताब में भी आगे के जो पेज होते हैं वही कलरफुल होते हैं, सारे थोड़ी होते हैं, ठीक है। हाँ ये है उसमें 25 है, 32 तक करने थे, 32 पेज थे जहां पूरी नस्लें खत्म हो जाए मुर्गियां तक, वो कलरफुल करना था, तो वो ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन सारे के सारे जो है ब्लैक एंड व्हाइट ही होते हैं। क्वेश्चन डेयरी है, थ्योरी है, ये सारा और अच्छे पेज पे होते हैं, ठीक है। तो जो है लगभग आगे के 25-30 पेज जहाँ नस्लें हैं वो सारा कलरफुल है, है ना। पहले से बता दो जिन्होंने नहीं लिए फिर कल को वो मुझे डाउट में नहीं रहे कि सर जी हमने तो सोचा सारी सारी ऐसे ऐसे पढ़ने में मजा आता है क्या, बताओ, ये पीला लाल ऐसे पढ़ने में मजा आता है क्या? हाँ, पढ़ने का जो होती है थ्योरी वो ब्लैक एंड वाइट अच्छी लगती है, है ना, थ्योरी ब्लैक एंड वाइट अच्छी लगती है, लेकिन नस्लों के रंग और ये जो होता है ये एनसीईआरटी बेस्ड दी है बेटे, ठीक है। हाँ, तो ये इस प्रकार से हमने मैनेज किया है, तो एक ये शिकायत नहीं आनी चाहिए कि सर हमने पूरा कलरफुल समझा था। अभी भी समझ लो, जो ऐसा सोच रहा है पूरी कलरफुल, पूरी कलरफुल कोई किताब नहीं होती है। कलरफुल नस्लों के और जो फोटोज होते हैं वो कलरफुल होते हैं, बाकी थ्योरी ब्लैक एंड वाइट ही होती है, ठीक है। हाँ चलिए, तो अब आइए इधर, पशु रोग क्या होता क्या है रोग, है ना, मतलब एक ये भी है स्वास्थ्य कैलेंडर जारी करना, रोगी पशु की पहचान करना, ऐसे भी कुछ है, ठीक है। हाँ, तो क्या है पशु रोग और ये पशु चिकित्सा विज्ञान क्या होती है, क्योंकि ये क्वेश्चन पिछली बार आया था, ऐसी कुछ बेसिक सी परीक्षा थी, पशु स्वास्थ्य और पशु रोग, ठीक है। चिकित्सा विज्ञान की परिभाषा क्या है, क्या चिकित्सा विज्ञान, चिकित्सा विज्ञान है क्या? तो चिकित्सा विज्ञान जो है विज्ञान की एक शाखा है जिसमें किसी रोग का पता लगाकर रोगों का इलाज किया जाता है कि भाई हाँ क्या हुआ कि साहब बुखार आ गया, ठीक है, बुखार आया, हाँ, तो और क्या लक्षण है कि साहब और श्लेष्मा आ रहा है, ठीक है, और सांस बज रही है, ठीक है, और आफरा आ रहा है, ठीक है। तो क्या होता है कि साहब रोगों का इलाज करो, फिर रोकथाम करो कि भाई हाँ इसके लिए ये सुई है, ये इंजेक्शन है, ये गोली है, ये दवाई लगाओ, और उसके नियंत्रण करने के लिए वैक्सीनेशन करो। तीन चीज होती है देखो, चिकित्सा होती है, ठीक है, कि साहब अभी हाथों हाथ हॉस्पिटल में कोई पशु को लेके आया तो उसके सुई लगा दी, टैबलेट दे दी है, और उसके बाद नियंत्रण होगा कि बार बार अब आप पशु को लाओगे परेशान होगे, या मैं भी बार बार आपके घर नहीं आ सकता हूं, ठीक है, हाँ, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये लो आप आगे तीन दिन की टैबलेट ले जाओ। सर पशुओं में टैबलेट कैसे देते, वो तो ऐसे कचड़ कचड़ खा जाता होगा। हाँ, उसको क्या करता है, ऐसे पाउडर बना के, जैसे पराठे के अंदर वो मसाला नहीं भरते हैं, है ना, पुड़ियों में, वैसे ही दवाई का पुड़िया बनाई जाती है और वो पुड़ी खिलाई जाती है, मतलब आटे का लोया बनाया जाता है, रोटी बनाई जाती है ऐसे, ताकि पशु खा सके। हाँ हाँ हाँ, ठीक है, कंटेंट बहुत शानदार, कंटेंट बहुत पसंद आ रहा है, ठीक है। हाँ, ठीक है, अब उसके बाद में जिसमें संबंध में पशुओं की पहचान, रोग की क्या होगी, पहचान होगा, निदान होगा, इलाज होगा और रोकथाम होगी। ये चिकित्सा विज्ञान है। चार चीजें हैं, डायग्नोसिस पहचान करना, निदान करना, चिकित्सक ट्रीटमेंट इलाज, और उसके बाद में ट्रीटमेंट के बाद प्रिवेंशन यानी कि टीकाकरण। ये सारा का सारा इसी में आता है। ठीक है, हाँ, ये सारा का सारा इसी में आता है। तो मैंने इसीलिए थ्योरी दी, ये किताब का पन्ना है, ये किताब का ही पेज है। अब आगे से वन बाय वन जैसे किताब लगभग सबके पास पहुंच जाएगी, मैं किताब का पेज नंबर तक लिख के लाऊंगा। पेज नंबर छप्पन पे ही छपा हुआ है, तो आप आराम से थ्योरी लिखने की आवश्यकता नहीं है। पेज नंबर पचास पे ही छपा हुआ, तो थ्योरी लिखने की आवश्यकता नहीं है, आराम से आप किताब से पढ़ो और यहां से समझो। भाई इतना लिखूंगा मैं समय खराब होगा, हाँ जो चीजें लिखने वाली है उसको जरूर लिखेंगे। चलिए नेक्स्ट, एक ये भी क्वेश्चन आजकल बहुत आ रहे हैं, पिछले जो आपके एलएसए के पेपर था, है ना, एलएसए के पेपर में दो या तीन लोगों के नाम आए वैज्ञानिकों के, किसने चिकित्सा चालू करी है। तो ध्यान रखना, पशु चिकित्सा विज्ञान के जो फादर है रिनेट्स वेजिट से है और चिकित्सा विज्ञान के हिपोक्रेट्स है। अलग अलग होती है, मानव चिकित्सा अलग होती है, पशु चिकित्सा अलग होती है, आयुर्वेदिक चिकित्सा अलग होती है, होम्योपैथिक चिकित्सा अलग होती है, तो सारी चिकित्सा अलग अलग होती है। तो वेटनरी वाले कौन थे? रिनेट्स वेजेटियस। नाम ढंग से लिख लेना, बहुत ऑथेंटिक है, बहुत मुश्किल से किताबों से इधर उधर से लाए गए हैं। ठीक है, हाँ, तो फादर ऑफ veterinary medicine है ना, पशुपालन क्या बोलते हैं, वेटनरी। एक ध्यान रखना ये शब्द भी, पशुपालन को ये ऐसे वेटनरी है, लिखते हैं ऐसे वेटरिनरी, ये शब्द होता है, लेकिन अपन तेजी से क्या बोलते हैं, वेटनरी। क्या बोलते हैं, वेटनरी विभाग, वेटनरी डिपार्टमेंट, ऐसे बोलते हैं वेटनरी डिपार्टमेंट, है ना। animal husbandry तो बहुत छोटा नाम है, वेटनरी डिपार्टमेंट, ठीक है। हम्म, तो वेटनरी डिपार्टमेंट जो है उसमें तो देखो यहाँ पे बीमारी, री से रिनेट्स और वेजेटियस वेटनेरियन। अब सुनो, अपन किसका पता लगा रहे हैं, बीमारी। अरे किसका पता लगा रहे हैं, बीमारी, है ना, बीमारी। बीमारी मामला कहां खत्म हो रहा, री पे। हाँ, री को आगे क्या कर लो, नेट्स लगा लो, री नेट्स, ओके। बीमारी, बीमारी, री से रिनेट्स। किसकी है, वेटनरी की है कि मानव की है, वेटनरी की। वेटनरी है तो वे वाला, तो वेजेटियस। ये देखो वेजेटियस में आपको वेटनरी की फीलिंग आ रही है क्या? रिनेट्स बीमारी है किसकी, बीमारी है किसकी, वेटनरी की। बीमारी है किसकी, वेटनरी की। तो बीमारी से रिनेट्स आ गया, वे से आ गया वेजेटियस। ये क्या था, वेजिटेरियन था। ये क्या था, वेजिटेरियन था। अरे ऐसे दो नाम पिछली बार तुम्हारे ही सीनियर बॉस एलएसए जो होता है ना, एलएसए के पेपर में आ गए। अब क्या करोगे वहां पे, है ना, बोलो सर हमने तो ये पढ़ा ही नहीं, मैंने ही पढ़ा था, आपका गलत होगा। भाई नहीं पढ़ा है तो गलत होगा। हाँ सर आपकी भाग बी की किताब बाजार में उपलब्ध क्यों नहीं है? ओम प्रकाश जी किताब तो उपलब्ध हो रही है, आज मैं आपको शाम को या कल लिस्ट बता दूंगा कहां का उपलब्ध होगी। क्योंकि देखो लगभग ट्वेंटी थाउजेंड प्लस किताबें हमने मार्केट में डाल दी है, फिर भी अभी डिमांड जारी है। तो पहले हमने ऑनलाइन वो किताब दी है, ऑनलाइन अब किताब पहुंच रही है। आजकल मैं ऑफलाइन में भी आपको मिलने लगेगी। तो मैं कल की क्लास में आपको जो है ऑफलाइन कहाँ कहाँ मिलेगी बता दूंगा, ठीक है। हाँ, पाँच सात दिन में आपको सब मिल जाएगी, पाँच सात दिन में सब मिल जाएगी। और फिर आप किताब आराम से सामने बैठो, पूरी किताब मैं पढ़ा दूंगा, ठीक है। हाँ, फिर चिकित्सा विज्ञान जो है ह्यूमन वाली है, H for human, H for Hippocrates. देखो यार याद करना यार, है ना, खाली ऐसे कोर्स मत करना, खाली है ना ऐसे टाइम पास मत करना, है ना, याद करना थोड़ा सा। तो एस से ह्यूमन है, ओके, और एस से हिपोक्रेट्स है, क्योंकि देखो टॉपिक भी खत्म हो जाएगा, सब कुछ पढ़ा दूंगा। कोई कहेंगे सर हम घोट लेते हैं, नहीं घोटा जाता भाई, घोटते हम भी हैं, मुझे पता है ना, घोटा नहीं जाता है, ठीक है। हाँ हम्म ठीक है, तो ये है। तो फादर ऑफ बीमारी, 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 री से रिनेट्स है, री से रिनेट्स है, और आगे वेटनरी है, वेटनरी में वेजिटेरियन है, वेजिटियस है। उसके बाद कौन सा है? ह्यूमन, बीमारी ह्यूमन की, H for human, H for Hippocrates, H for human, H for Hippocrates. तो हिपोक्रेट्स किसका है? ह्यूमन का है। हिपोक्रेट्स किसका है? ह्यूमन का है। हिपोक्रेट्स किसका है? ह्यूमन का है। और वेजिटेरियन किसका है? वेजिटेरियन किसका? वेटनरी का है। तो वेटनरी वाला वेजिटेरियन है, वेटनरी वाला वेजिटेरियन है, और ह्यूमन वाला हिपोक्रेट्स है। क्या दोनों नाम आपको लगभग आए क्या? अरे बोलो, क्या दोनों नाम लगभग? क्योंकि देखो नई चीजें हैं, कई ऐसे बच्चे भी हैं जिन्होंने पहली बार ये शब्द सुने हैं, तो उनको भी शब्द इजी लगे, शब्द आसपास लगे। तो बीमारी रीसे रिनेट्स, किसकी बीमारी? वेटनरी की, वेजिटेरियन वेजिटियस, और ह्यूमन की H for human, H for Hippocrates. अच्छा ह्यूमन है तो हिपोक्रेट्स है। क्या दोनों नाम आपको आगे बेटा? हाँ आ जाएगी यार, किताब आ जाएगी, आप पढ़ो ना यार जब तक, है ना। हाँ sir book out of stock है, क्यों बता रहे हैं? आउट ऑफ स्टॉक है बेटा, छप कम रही है। वही मैंने कहा ना, कलरफुल प्रिंट्स होते हैं और पेज की क्वालिटी अच्छी होती है तो एक लिमिट होती है, है ना भाई। हजार बुक पंद्रह सौ बुक एक दिन की छपती है, जैसे ही छपती है हजार पंद्रह सौ वो तुरंत बिक जाती है। क्या करें लो, पिछले मतलब आप देखो ना पांच सात दिन से है ना तीस हजार चालीस हजार प्लस कॉपीज जा चुकी है ना। अगले चालीस हजार का और ऑर्डर, मतलब वन लाख के आसपास तो ऑर्डर है ही है, है ना। मुझे तो लगता है सभी बच्चे लेके बैठेंगे, अच्छी बात है ना भाई, तुम्हारा हाथ में मैटर होगा, इधर से पढ़ाई होगी तो और क्या चाहिए भाई। बिना किताब मैं पढ़ाऊं लेकिन तुम्हें चीजें ऑथेंटिक कहां से मिलेगी।
ओके है, क्वेश्चंस करेंगे, बहुत कुछ है, बहुत कुछ आराम से करेंगे अभी तो, है ना। हाँ चलिए, ये लिख लिया गया, साथ साथ नोट्स बना रहा हूं ना, साथ साथ लिख लेना, है ना, कि बीमारी रिनेट्स, बीमारी रिनेट्स वेटनरी वाली, वेजेटियस ह्यूमन वाली, हिपोक्रेट्स। अब इसके बाद आते हैं नेक्स्ट बीमारियों पे। दो प्रकार की मेडिसिन होती, एक होती प्रिवेंटिव मेडिसिन, एक होती क्लिनिकल मेडिसिन। ढंग से समझना, पहले मैं इसको समझा देता हूं, पहले मैं इसको हाथ से लिख देता हूं, सुनो। मेडिसिन डिपार्टमेंट होता है जहां पे ये इलाज किया जाता है, ठीक है। मेडिसिन जो है, ये मेडिसिन खिलाने वाले नहीं है, ये मेडिसिन जो है, अभी क्या बोलूं यार इसको, डिपार्टमेंट ये लो, मेडिसिन डिपार्टमेंट होता है। यदि आप कभी आ, किसी वेटनरी कॉलेज में जाओ तो वहां पे आपको ये डिपार्टमेंट लिखा हुआ मिलेगा। ओके, जो बीमारियों से संबंधित होता है ना, इस डिपार्टमेंट में दो डिपार्टमेंट होता है। एक डिपार्टमेंट होता है जो बीमारियों को रोकने का काम करता है और एक होता है वो चिकित्सा करता है। ढंग से समझना, ये प्योर मेडिकल लाइन है। एक होता है जिसको बोलते हैं प्रिवेंटिव, नाम से देखो क्या है, प्रिवेंटिव, और एक है क्लिनिकल, ठीक है। सर इनको हिंदी में कैसे लगी? हिंदी यही होती रोकथाम वाला। प्रिवेंटिव जो होता है वो रोकथाम का है, जिसमें इलाज का रोकथाम है, इसकी बात की जाती है। और क्लिनिकल जो है इसमें चिकित्सा की बात की जाती है। तो बीमारियों को रोकने के लिए जैसे टीकाकरण हो गया, उससे संबंधित सलाह हो गई, ठीक है, वो सब प्रिवेंटिव आएगा, ठीक है। अब उसके बाद सुनो, क्लिनिकल और प्रिवेंटिव इसमें कौन सा है? इसके अंदर जो है, इसके अंदर जो है इन्फेक्टियस डिजीज। इन्फेक्टियस कौन सी है? जीवाणुजनित है, उसको रोका जा सकता है। ढंग से समझना भाई, समझने का चैप्टर है ये, रटने वाला चैप्टर नहीं है। जिसने रटने की कोशिश करी ना, माफ करना, उसके लिए बहुत भारी पड़ने वाला है। जिसने भी इस चैप्टर को रटने का प्रयास किया उसके लिए बहुत भारी पड़ने वाला है। समझा तो बहुत हल्का, और मैं भी बहुत आराम से, प्यार से, धीरे धीरे पढ़ाऊंगा। मैं आपको होशियार नहीं मानूंगा, ध्यान रखना, मैं आपको सिंपल मानूंगा, है ना। मैं भी पहली बार जब इसको पढ़ता था तो मुझे बड़े भारी लगते थे, लेकिन आजकल बड़े इजी लगते हैं। आजकल मतलब जब से इसको मैंने अच्छे से समझ समझ के किया है। एक परजीवी वाले भी कर सकते हैं। अब इन सबको मिला के, है ना, इन सबको मिला के एक नाम दिया संक्रामक, ठीक है। इन सबको मिला के एक और नाम दिया गया इन्फेक्टियस। बहुत अच्छे से मैं आपको बताऊं तो ये इन्फेक्टियस रोग है। अच्छा अच्छा अच्छा, ऐसा है क्या? हाँ, इनको सबको नाम दिया गया संक्रामक बीमारियां।
मैं एक एक चीज को लिख लिख के गोटा गोटा के फिर ही आगे चलूंगा, भले मुझे रोज के दो पन्ने ही करने पड़े। एक बात ये ध्यान रखना, भले ही दो ही पन्ने करने पड़े, लेकिन मैं हर एक चीज को अच्छे से समझाऊंगा, प्यार से समझाऊंगा। और किताब है तो मैटर उसमें आप देख सकते हो। यदि आपके पास बुक है, जैसे ये बुक रही है ना सर, इसमें ऑलमोस्ट सेम ही है, ठीक है। तो पशु रोग है ना, ये रहा पशु रोग। हम्म, आपके पास बुक है क्या अभी? बुक किस किस के पास है? अब है तो ठीक, नहीं तो फिर जब आए तो इसको करेंगे। ये देखो, ये यहाँ पर 52 नंबर पेज है मेरा तो, ठीक है। उसमें विभिन्न पशुओं से संबंधित मुख्य बीमारियां, ठीक है, ऐसे लिख, ऐसे थ्योरी अच्छे से। अब थ्योरी तो ब्लैक एंड व्हाइट होगी ना, इसको कलरफुल मत बोलना यार, ठीक है। हाँ, उसमें यह है चिकित्सा विज्ञान की परिभाषा देने के पहले विज्ञान की वह शाखा जिसमें रोगों का पता लगा कर वही है, सेम वही चीज पढ़ा रहा हूं। फिर पशु चिकित्सा विज्ञान के पिताजी कौन है, है ना, रिनेट्स वेजिटेरियन है, ह्यूमन वाले हिपोक्रेट्स है। वेटनरी साइंस होती क्या, देखो एक एक्स्ट्रा इसमें विज्ञान की वह शाखा जिसमें पशु चिकित्सा की जाती है, और animal husbandry क्या होता है, जिसके अंदर पशुओं का खाली मैनेजमेंट किया जाता है। फिर प्रिवेंटिव मेडिसिन, क्लिनिकल मेडिसिन। अब सुनो, उसके बाद स्वस्थ पशु की पहचान, रोगी पशुओं के लक्षण, ये मैं नहीं पढ़ाऊंगा यहां बोर्ड पे, लेकिन आपने फिर भी इच्छा होगी नहीं सर हमें लाइन टू लाइन पढ़ना है, तो आपके पास किताब लेके बैठ जाओ, मैं लाइन टू लाइन पढ़ा दूंगा, ठीक है। हाँ, फिर, फिर आएगा पेचिस है, आफरा है, कब्ज है, घाव है, मोच है, बर्न है, ठीक है, साइनोजेनिक है, फिर शब्दावली, ऐसे मतलब आपको वन बाय वन यहां पर ये पूरा ऐसे करके ये लगभग आपके नहीं नहीं करते हैं, इसमें 10-15 पेज है और उसके बाद इसके क्वेश्चंस है। तो सर ऐसे ही चलेगा क्या? हाँ भाई देखो, व्यवस्थित पढ़ना है तो ऐसे ही चलेगा, रैंडम पढ़ना तो मैं तो एक क्लास में पशु रोग खत्म कर सकता हूं। आपको जैसे वो थंबनेल होता है ना कि साहब एक क्लास सिलेबस क्लास, कल मेरे को एक बच्चे ने भेजा कि सर ये देखो एक कोई आ, क्लास थी है ना, एक क्लास में पूरा पशुपालन ही खलास। मैंने सैल्यूट किया भाई को कि यार बहुत अच्छी बात है, लेकिन यार ऐसे मत करो यार, ऐसे मत करो, है ना। हाँ ऐसे नहीं करना है, ठीक है। आप फिर क्लास ही करोगे, खुद भी क्लास है, ऐसे बोलो एक क्लास है ना, नौकरी क्लास, तो एक क्लास में कुछ क्लास नहीं होता। हाँ जब आपको 40 नंबर पेज में है, ठीक है, जेपीसी के लिए देखो पेज नंबर आ गया 40 है, ठीक है, तो एक क्लास में कुछ नहीं होता, लेकिन जब सारा पढ़ा हुआ होगा ना, तो लास्ट में जब मैराथन चलेगी उस समय आपको मैं कर दूंगा एक क्लास में एक क्लास, ठीक है। हम्म तो प्रिवेंटिव मेडिसिन में कौन सा आते हैं जिनकी रोकथाम होती है, संक्रामक है, इन्फेक्टियस डिजीज है, इसके अंदर जो इन्फेक्टियस आती है, क्लिनिकल इसमें आती है असंक्रामक बीमारियां। ओके, असंक्रामक का मतलब क्या होता है? जो संक्रमण से नहीं फैलती, जिसमें कोई जीवाणु, विषाणु, किसी प्रकार का कोई संक्रमण नहीं होता है। तो सर फिर वो कैसे होती है? वो अंदर बॉडी के अंदर कुछ कमी हो गई है ना, कुछ किसी डेफिशिएंसी डिजीज होगी, मतलब अभाव वाली होगी बैक्टीरिया वायरस के अलावा, ठीक है। आप तो ये ध्यान रख लो, इनके अलावा इधर तीन चार बीमारी है। कितनी बीमारी है? तीन चार बीमारी है, बस वो आपको ध्यान रखनी है। तो क्लिनिकल में कौन सी होगी? क्लिनिकल में कौन सी होगी? क्लिनिकल में आपके जो है इसके अंदर जो है ये आएगी आपके असंक्रामक बीमारियां, नॉन इन्फेक्टियस, जैसे मेटाबॉलिक बीमारियां। अब कई जने सोचेंगे सर ये मेटाबॉलिक बीमारियां क्या होती है, ठीक है, उपापचय रोग इनको बोलते हैं, आहार जनित रोग, खाने पीने से जो रोग होते हैं, ठीक है, हाँ, अभाव, अभाव वाले रोग, अभाव जनित रोग, जैसे किसी विटामिन का अभाव हो गया, किसी चीज का अभाव हो गया, ये मतलब इसमें कोई बैक्टीरिया नहीं है, वायरस नहीं है, कोई इन्फेक्शन नहीं है। देखो आप थोड़ी ये चीज सीखो यार, भले पहली बार होता क्या होता है, कई चीजें पहली बार होती लाइफ में। इन्फेक्टियस और नॉन इन्फेक्टियस ये क्या होता है, संक्रामक और असंक्रामक। तो कई जने कहते सर संक्रामक बीमारी वो है जो एक दूसरे से फैलती, गलत, वो नहीं होती है संक्रामक बीमारी। संक्रामक बीमारी वो नहीं होती है जो एक दूसरे में फैलती है। ध्यान रखना, ढंग से सुनना, कई लोग पढ़ा भी देंगे, पढ़ा भी रहे हैं, है ना, सही चीज पढ़नी है तो मेरी बात ढंग से सुने। संक्रामक का वो मतलब होता है जो संक्रमण से होता है, और संक्रमण किससे होता है? बैक्टीरिया से, वायरस से, प्रोटोजोआ से या किसी परजीवी से। वापस सुनो ढंग से, संक्रामक इन्फेक्शियस, संक्रामक का मतलब होता है जो संक्रमण से होती है। वापस सुनना, संक्रामक बीमारियां संक्रमण से होती है, और संक्रमण किसका होता है? बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ, परजीवी, यानी पर्टिकुलर कोई रोगाणु हो, ये लो संक्रामक कोई रोगाणु, रोगाणु में सारा आ गए जर्म्स में, है ना, वो रोगाणु बैक्टीरिया हो सकता है, वो रोगाणु वायरस हो सकता है, वो तो ये जो है इन्फेक्टियस प्रिवेंटिव, ये रोगाणु में आते हैं। अरे भैया मैंने है ना अच्छी अच्छी जगह पे, हम्म अच्छे अच्छे जगह पे, ठीक है, मतलब ये देखा है, अच्छे अच्छे जगह पे देखा है कि संक्रामक बीमारियां वह बीमारियां है जो एक पशु से दूसरे पशु में फैलती है। गलत, वो जूनोटिक बीमारियां होती है, वो कंटेजियस बीमारियां होती है, वो अलग बीमारियां होती है। अच्छा ऐसा क्या? हाँ, तो ये प्रिवेंटिव मेडिसिन में आती है जो इसको रोका जा सकता है। मुझे बताओ किसको रोक सकते हो आप? क्या पशु में पेट दर्द को रोक सकते हो? नहीं।
क्या पशु के अंदर कमजोरी को रोक सकते हो? नहीं। एक क्वेश्चन आया, बहुत प्यारा क्वेश्चन आया था पिछली बार जेट में या सुपरवाइजर में, किस रोग का टीका बनता है? क्या किसी के पेट दुखने का टीका बन सकता है कि ये टीका लगाया और जिंदगी भर पेट नहीं दुखेगा? क्या किसी के कमजोरी का टीका बन सकता है कि साहब ये इंजेक्शन लगा लो, ये टीका लगा लो, जिंदगी भर कमजोरी नहीं आएगी? क्या किसी में कोई कमी वाले रोग का टीका बन सकता है कि ये रोग लगा लो आपके कभी विटामिन की कमी नहीं होगी? ऐसा होता तो मजे आ जाते, कोई कुपोषण का शिकार ही नहीं होते, दस पंद्रह टीका लगाया खत्म। लेकिन नहीं, इस केस में क्लिनिक आना पड़ेगा और इसमें टीकाकरण होगा। तो ये भी ढंग से सुनना, अच्छे से सुनना मुन्ना, किस रोग का टीकाकरण होता है? जो प्रिवेंटिव मेडिसिन आती है, जिसको रोका जा सकता है। किसको रोका जा सकता है? अरे कोई आए बाहर से तो रोक सकते हैं ना, जीवाणु को रोक सकते हैं, विषाणु को रोक सकते हैं, प्रोटोजोआ को रोक सकते हैं, परजीवी को रोक सकते हैं, लेकिन पेट दर्द को कैसे रोकेंगे? ढंग से सुनना, पेट दर्द को कैसे रोकेंगे? ठीक है, किसी का सर दर्द हो रहा कैसे रोकेंगे? उसमें कैल्शियम की कमी हो रही कैसे रोकेंगे? उसका टीकाकरण नहीं है। तो बहुत ढंग से सुनना, इसका टीकाकरण होता है रोकथाम। ये किससे रोकथाम होता है? ये टीकाकरण से होता है, इसमें टीका बनता है। ओके, इसमें टीका बनता है और क्लिनिक ले जाना पड़ेगा, इसका कोई टीका नहीं है। जब टीका नहीं है, टीका नहीं है, ठीक है, तो वहां क्लिनिक तो ले जाना पड़ेगा भाई। अरे बीमारी हो गई, पहले टीका लगा हुआ होता तो ये बीमारी रुकती है भाई, बैक्टीरिया रुकते हैं, वायरस तो सर फिर भी रोग तो होते हैं ना। सबके टीके थोड़ी होते हैं, सबके टीके नहीं है, टीके भी कुछ कुछ रोगों के हैं। आगे मेडिसिन पड़ रही है तो ये है, अच्छे से फोटो खींच लेना, ये चीजें कहीं नहीं मिलेगी प्रोफेशनल स्टडी के अलावा। हाँ, कोई डॉक्टर कहीं पशुपालन पढ़ा रहा है, ठीक है, कोई विभाग का अधिकारी है ना, मेरा जूनियर मेरा सीनियर, कोई डॉक्टर पढ़ा रहा है तो वो ये चीजें फिर भी बता सकता है अच्छे से। लेकिन जो आजकल कई डॉक्टर बने हुए हैं जीके वाले, ठीक है, जिनको पशुपालन आगे पीछे नहीं है, वो यहाँ यहां तक नहीं पहुंच पाएंगे। उनको यहां तक पहुंचने में खुद को बहुत टाइम लग जाएगा जब तक एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। हाँ, तो ये परफेक्ट प्रोफेशनलिज्म, अब यहां से परफेक्ट आपको पता चलेगा कि विभाग का आदमी क्या होता है, डॉक्टर क्या होता है और पशुपालन कैसे एक प्रोफेशनल अच्छा सब्जेक्ट बन जाता है। I think ठीक है। तो पशु रोग का पहला एक आया, ठीक है। अब सुनो, इसका क्वेश्चन साथ साथ बनाऊं मैं, क्वेश्चन सुनो, बहुत सिंपल है। निम्न में से किस रोग में टीका नहीं बनता है? ठीक है, हम्म, पहला एफएमडी, ऐसे आएगा, कोई खुरपका मुंहपका नहीं आएगा लिखा हुआ। हाँ, दूसरा आपके है ब्रुसेलोसिस। नाम देखो भैया, रुझान आने चालू हो गए हैं, रुझान इसी को बोलते हैं। हाँ, एंथ्रेक्स हिंदी में लिखो क्या, एंथ्रेक्स। और नंबर चार में आप लिख लो यहाँ पे दुग्ध बुखार। इससे हार्ड दुनिया का कोई सवाल नहीं है, इस सवाल से हार्ड दुनिया का कोई सवाल नहीं है। और ये सवाल डायरेक्टली आपको किसी किताब में नहीं मिलेगा। आप जो घोटने वाले हो ना कि हाँ सर मैं तो घोट हूं, मेरे पास कई कमेंट आते हैं, यूट्यूब पे भी आते हैं, ऐसे भी आते हैं, वो क्या कहते हैं, सर आप तो मैटर लिखा दो हम घोट लेंगे। लो मैटर आपको किताब दे दी, घोट लो। मैटर चाहिए था मेरा, ट्रिके चाहिए थी, लो किताब घोट लो। फिर दो महीने बाद आओ मेरे पास और इनको समझ के बताओ। घोटने से नहीं होता यार, कुछ चीजें है ना समझ नहीं पड़ती है। ये पशु रोग घोटने से कतई पार नहीं पड़ेगी, पशु रोग को समझना पड़ता है। एक एक महीना चलता है ऑफलाइन में, ऑफलाइन बैच में डेढ़ घंटे की क्लास होती है ना, एक एक महीना पशु रोग चलता है, एक एक महीना पशु नस्ल चलती है, जब जाके खोपड़ी में फिट बैठती है। और आप चाहो कि सर ऐसे ही मैराथन लगा के निपटा दो, तो मैं मेरे सेशन पड़े एक क्लास रोग क्लास है ना, लेकिन वो कब होगा जब आपको सर आएगा। तो ईमानदारी से काम करना है तो तो वेलकम है, और ऐसे डपोड़ बनाना है तो प्लीज भीड़ कम है, है ना, फिर मैं नहीं कर पाता यार। मैं करूंगा तो डंके की चोट पे करूंगा, सही काम करूंगा, अदरवाइज नहीं करूंगा भैया। तो मना कर दूंगा मेरे से क्लास पार नहीं पड़ती है, और करूंगा तो फिर ईमानदारी से करूंगा, क्योंकि बच्चा तो ये भी है। एक बात बताओ, आप यूट्यूब यूट्यूब पे जो पढ़ रहे हो, मुझे कमेंट करके बताना पोस्ट वीडियो में, जो यूट्यूब पे पढ़ रहे हो, लगातार पढ़ रहे हो, 21 तारीख से लगातार कक्षा हो रही है, पहले भी लगभग 25-30 क्लास हो चुकी है, मतलब नहीं नहीं करते मेरी 40-50 क्लास हो चुकी है, ठीक है। और आगे भी प्रस्तावित तक डेढ़ सौ दो सौ घंटे तो मैं आराम से लूंगा, मतलब एग्जाम तक मैं आपके साथ बना रहूंगा, कभी मैराथन से, कभी टेस्ट सीरीज, कभी एमसीक्यू से, कभी कुछ कभी कुछ लाता रहूंगा। तो क्या यूट्यूब वाले मेरे विद्यार्थी नहीं हैं? जब यूट्यूब वालों का सिलेक्शन होगा और मैं उनसे यहाँ आके बोलूंगा हाँ जो मेरे से यूट्यूब पढ़ता था वो आए जोधपुर में, उनके लिए मैं फंक्शन कर रहा हूँ, तो क्या वो नहीं आएगा? क्या यूट्यूब वाला मेरा विद्यार्थी नहीं है क्या? ठीक है, और नहीं है तो गलत है भाई। और यदि वो मेरा विद्यार्थी है तो मैं 5934 पद मेरे मान सकता हूं कि पूरे 5934 में जो बच्चे पढ़ेंगे वो सारे मेरे हैं, ठीक है। हाँ, तो उन सब बच्चों को दिल से जुड़ना है बेटा। जो यहाँ दिमाग से ऐसा है ना, प्लीज दूसरे प्लेटफॉर्म पे जाए। यहाँ उत्कर्ष परिवार है, दिल का परिवार है, एक रिश्तों का परिवार है जिसमें पूरी जिम्मेदारी ली जाती है, घर परिवार की तरह है। उसके लिए सवा छह बजे, छह बजे सुबह उठ के है ना काम किया जाता है। बाकी खाली प्रोफेशनल होता तो कौन करता है यार, ठीक है। तो आप सब हमारे प्यारे प्यारे बच्चे हो, हमारे दिल के टुकड़े हो, राज दुलारे हो, ठीक है। तो आपके लिए मैं कभी हल्का काम नहीं कर सकता, ठीक है। हाँ, तो आप सबको विद्यार्थी बनकर एकदम अच्छे से नोट्स लिख के चलना है। अब इसे कैसे करेंगे, तो टीका किसका नहीं बनता, सुनो, तो टीका जो है किसका नहीं बनता है, मेटाबॉलिक बीमारियों का। ये क्यों? क्योंकि एफएमडी का टीका है रोका जा सकता, वायरस डिजीज है, ब्रुसेलोसिस बैक्टीरिया डिजीज है, एंथ्रेक्स बैक्टीरिया डिजीज है, तो बैक्टीरिया वायरस को रोका जा सकता है, है ना। तो अपन कह सकते हैं यहां पर कि बैक्टीरिया वायरस को रोका जा सकता है। हम्म, तो इसमें यह है कि बैक्टीरिया, देखो आजकल ऐसे जीवाणु नहीं लिखते, अच्छे लिखते बैक्टीरिया वायरस, ठीक है, प्रोटोजोआ, इसकी एंटी प्रोटोजोअल ड्रग्स आती है, प्रोटोजोआ परजीवी को उचित टीकाकरण से रोका जा सकता है। और रोकने को क्या बोलते हैं, प्रिवेंट। ओके, रोका जा सकता है, जिससे, जिससे इसे प्रिवेंटिव मेडिसिन में पढ़ते हैं। ओके, जैसे एंथ्रेक्स, इसका बहुत अच्छा टीका होता है, स्पोर वैक्सीन, ठीक है, ब्रुसेला, ठीक है, हम्म, एफएमडी, ठीक है, रिंडर पेस्ट, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ऐसे तो जो बैक्टीरिया है उसे रोक सकते हैं, वायरस को रोक सकते हैं, प्रोटोजोआ को रोक सकते हैं, परजीवियों को रोक सकते हैं, चीचड़ा रोक सकते हैं। जो आए उसे तो रोके ना यार। एक बात बताओ, बारिश आ रही है तो छाते से बचा जा सकता है, बारिश आ रही है छाते से बचा जा सकता है, लेकिन अंदर बारिश हो रही है उसको कैसे रोके? किसी का अंदर पेट खराब है और भाई साहब बारिश हो रही है, किसी के पसीना आ रहा है, किसी के, उसे कैसे रोके सर? उसकी कोई नहीं होती है भाई। बारिश से बचा जा सकता है, तो बचने वाली बीमारियां हैं वो प्रिवेंटिव मेडिसिन में है, ठीक है। हाँ, बचने वाली बीमारियां जो है प्रिवेंटिव मेडिसिन में है, ठीक है। उनके अंदर बैक्टीरिया सब सर बैक्टीरिया वाली है कितनी? देखो वैसे तो अन्नाप है, मैं अभी खड़े खड़े, है ना, हाँ खड़े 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 यहां पे पचपन बैक्टीरिया बीमारी बोल सकता हूं, पचपन, है ना। भाजी सब्जी तोलो फास्ट एक मिनट में, ये बैक्टीरिया की बीमारियां है, ब्रुसेलोसिस है, बीक्यू है, ब्लैक वाटर है, ठीक है, एंथ्रेक्स है, एचएस है। लेकिन आपको जो है मैं सात आठ बीमारी पढ़ाऊंगा बैक्टीरिया की, बस। हाँ बस भाई देखो लेवल होता है ना आपका, कौन सा लेवल है, टेंथ पास का। तो टेंथ पास तो देखो पशुपालन होता ही नहीं है, माफ करना, दसवीं पास पशुपालन नहीं होता है। पशुपालन ग्यारहवीं बारहवीं का फिर भी छोटा लेवल लिया जा सकता है। जैसे कई लोग कहते हैं ना कि साहब क्या पढ़ा है पशुपालन में, दसवीं में पशुपालन है ही नहीं, तो उनको मैं बता दूं, मैं बता रहा हूं, लो नहीं आता ना तो मैं बता रहा हूं आप ग्यारहवीं बारहवीं पढ़ो। क्यों? क्योंकि आपको न्यूनतम पढ़ाना है, कम से कम पढ़ाना है ना कि भाई दसवीं का लेवल है और चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी है, तो आप सिलेबस तो लाओगे ना कहीं से, तो सिलेबस लाओ ग्यारहवीं बारहवीं, क्योंकि दसवीं में सिलेबस ही नहीं है। तो दसवीं में नहीं है तो ग्यारहवीं से लो, ग्यारहवीं में नहीं है तो बारहवीं से लो, लेकिन बारहवीं के ऊपर मत जाओ, क्योंकि बारहवीं के ऊपर डिप्लोमा वाला लोगे तो उसके लिए अलग पोस्ट होती है एलएसए, डिप्लोमा के बाद अलग हाईएस्ट लोगे तो डॉक्टरों के अलग पोस्ट होती है। यानी कि मैं तो कहता हूं हकीकत में बोर्ड को ये स्पष्ट लिख देना चाहिए कि साहब पशु परिचर में जो पशुपालन आएगा वो ग्यारहवीं बारहवीं के एनसीईआरटी पुस्तक के आसपास आएगा, तो बच्चे के पास एक सिलेबस हो। लेकिन निश्चित रहो हमने ये चीजें भाप रखी है भाई, दसवीं तक तो कुछ है ही नहीं ना, दसवीं तक तो पशुपालन है ही नहीं, तो क्या पढ़ा है, बात समझ रहे हो क्या भाई? देखो दसवीं तक है नहीं, तो अब दसवीं के बाद ग्यारहवीं में चलेंगे, बारहवीं में चलेंगे, बारहवीं से ऊपर नहीं चलेंगे। मैं आपको ट्वेल्थ के ऊपर एक क भी नहीं पढ़ाऊंगा बस, ठीक है। ट्वेल्थ के आसपास, twelfth eleven twelfth sir NCERT पूरी पढ़ाओगे, पूरा निपटारा लेके बैठ जाना। आप एक काम करना, मेरी किताब के अलावा एनसीईआरटी लेके बैठना, मैं आपको पेज के साथ पढ़ाऊंगा। दस दिन बाद जब पूरे राजस्थान में किताब फैल जाएगी तो मैं आपको यहाँ किताब के पेज नंबर से पढ़ाऊंगा, पेज नंबर बारह से, ठीक है। हाँ ये देख लो। तो ये जो है बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ, परजीवी को उचित टीकाकरण से रोका जा सकता है, जिससे इससे प्रिवेंटिव मेडिसिन पड़ता है, जैसे एंथ्रेक्स, ब्रुसेलोसिस, ये सब। अब ये आपको आने चाहिए प्रिवेंटिव कौन सी है, क्लिनिकल कौन सी है, ठीक है। हाँ अब नेक्स्ट, वे रोग, वे रोग जिसे टीकाकरण से, टीकाकरण से नहीं रोका जा सकता, जिनके टीके नहीं बनते हैं उन्हें क्लिनिकल, मैं शुद्ध हिंदी में लिख रहा हूं, ऐसा हिंदी में कहीं होता नहीं वैसे, क्लिनिकल मेडिसिन के अंतर्गत पढ़ा जाता है।
ठीक है, इसमें मैं आपको, चलो मैं आपको मेरे कॉन्फिडेंस से बता दूं, मेरे कॉन्फिडेंस से बता दूं क्लिनिकल मेडिसिन में कितनों को ध्यान रखना है। तीन रोग बस सर, सिर्फ तीन गिनती के, तीन लोग, तीन रोग और चार पांच कोई नाम याद रख लेना। तो इसके अंदर जो है मेटाबॉलिक बीमारी आती है, क्योंकि देखो कोर्स में मेटाबॉलिक ही है, है ना। अभाव जनित बीमारी आपके कोर्स में नहीं है, विटामिन और ये, ये साइंस में है, साइंस है ना, हाँ साइंस में है विटामिन बी वन बी टू और ये। तो अभाव जनित में यहां पर कई नाम है, जैसे यहां पर आ, मिल्क फीवर है, मिल्क फीवर, मिल्क फीवर है, ठीक है। एक पीपीएच आता है, अभी फुल फॉर्म नहीं बताऊंगा, आगे बताऊंगा। पीपीएच है, एक कीटोसिस है, ये तीन फेमस नहीं हो तो हजार बीमारी होती है, टिक फीवर फिक फीवर। लेकिन पहले पहले कहा ना डॉक्टर नहीं बनना है ना कंपाउंडर बनना है, आपको तो ग्यारहवीं बारहवीं का विद्यार्थी बनना है, ठीक है। इसका हो जाएगा M P K, M P K, mummy papa काका मीठे बोलते हैं। मेटाबॉलिक देखो, मेटाबॉलिक मीठा बोले, इसमें देखना, इसको ढंग से देखना, मेटाबॉलिक मीठा बोले, मेटाबॉलिक मीठा बोले, मीठा कौन बोले? मम्मी पापा काका। अब इनकी फुल फॉर्म थोड़ा रुक जाना। मिल्क फीवर होता है दुग्ध बुखार, कैल्शियम की कमी से होता है। जैसे क्या हुआ, सपोज पशुपालक आया हॉस्पिटल में, ठीक है, भागा भागा आया, ठीक है, और वहां पर आप हॉस्पिटल में हो और उसने कहा कि साहब मेरी गाय है, मेरी गाय है जो बीमार पड़ गई है और ब्याती नीचे पड़ गई है, सुनना, ब्याती नीचे पड़ गई है, तो क्या करें? अब कोई के यार जिसको नॉलेज नहीं है वो कि यार पड़ गई है तो उठा ले भाई, और क्या है, है ना। तो पशुपालक आपको उठा लेगा वहां से, ध्यान रखना, ठीक है। तो डॉक्टर सपोज फील्ड में गए हुए हैं, कोई मीटिंग में बैठे, अंदर मीटिंग चल रही है, डॉक्टरों की मीटिंगें चलती रहती, बहुत ज़्यादा मीटिंग्स होती है, ठीक है। कंपाउंडर साहब है वो भी सपोज किसी चिकित्सा में गए हुए हैं, कहीं आउटडोर में गए हुए हैं, वैक्सीनेशन टीकाकरण में गए। अब आपको सही राय देनी है तो आप उससे बोलोगे कि भाई ये तो मिल्क फीवर का केस है। सर हमें कैसे पता चलेगा? देखो जिस दिन रोग खत्म होंगे ना, मैं आपको एक गारंटी देता हूं, सुन लेना इस बात को, रिकॉर्ड कर लेना, जिस दिन पूरे पशु रोग खत्म होंगे ना, आप आधे ज्यादा बीमारियों को पहचानने में सक्षम हो जाओगे, आधे ज्यादा। और रोग का इलाज और थ्योरी वही पढ़ाऊंगा जो एनसीईआरटी बुक्स में है, ठीक है। आपको मैं हाईफाई नहीं पढ़ा रहा हूं, मैं ग्यारहवीं बारहवीं का बेटर पढ़ा रहा हूं, ठीक है। तो इसके अंदर है मम्मी पापा काका, मम्मी पापा काका, मम्मी पापा काका, मीठे बोलते हैं। देखो मीठा बोले, मम्मी पापा काका। दुनिया में एक बात ध्यान रखना, इस खतरनाक दुनिया में मीठे बोलने वाले लोग कम ही बचे हैं, है ना। अच्छा सोचने वाले लोग कम बचे हैं। कौन बचे बताओ आपके? अच्छा सोचने वाले लोग कौन बचे आपके? शुभ चिंतक वेल विशर कौन है बताओ मैं आपको? कौन मीठे बोलते हैं? या तो आपकी माँ, माता जी, आपकी मम्मी, आपकी माता श्री, आपकी माता जी, जो भी आप कहते हैं माँ, गांव में कहते हैं बाई, वो बाई मीठी बोलती है, उसके दिल में कभी भी आपके लिए खराब भावना नहीं होगी। या पिताजी, पापा, सर पापा तो बहुत हाका करे, वो दिल से आपके लिए वो करते हैं, ऊपर से तो देखो कड़क नहीं बने तो तुम बिगड़ जाते हो, तो बच्चों के लिए पापा थोड़े कड़क होने जरूरी है, ठीक है। हाँ, वो साया है, वो आसमान है जिसके नीचे है ना छाव ही छाव रहती है। और काका, काका भी अपना होता है। देखो काकी का भरोसा नहीं है, काकी तो आप रखोगे तो काकी आपका रखे नहीं, काकी बजीड़ी बुलाई दे, ठीक है। लेकिन काका जो है वो मीठा बोलता है। और उसके बाद चौथे नंबर पर आता है आपका गुरु, आपका शिक्षक, आपका शुभचिंतक। सबसे बड़ा शुभचिंतक है। जैसे मैं अभी जितने बच्चे मेरे को देखेंगे, मैं भगवान कसम कहता हूं, मेरे दिल में एक ही दुआ है कि वो बच्चे सेलेक्ट हो, है ना, उन बच्चों का भला हो, वो बच्चे मुझे सुन रहे हैं, मुझे देख रहे हैं, तो उनको पूरा समझ में आए। ये मेरी भी एक दुआ रहती है। मैं उनसे कभी ऐसे रूड बात नहीं कर सकता, मैं कभी उनके बारे में बुरा नहीं सोच सकता, मैं कभी ये नहीं सोच सकता अरे यार यूट्यूब वाले क्या है, अरे यार ये ऐप वाले क्या है, अरे यार ऑफलाइन वाले क्या है, ये माथा क्यों खा रहे हैं। ये शब्द आप कभी मेरे से नहीं सुनोगे। हाँ, मुस्कुरा के मैं कभी डांट दूंगा बॉस बन के, ठीक है, कभी ऐसा बोल दूंगा ऑनलाइन टोला ठोकूंगा, ध्यान रखना, बट उस मुस्कुराहट में डांट में भी प्यार होगा। तो कौन मीठे बोलते हैं? मीठा बोले मम्मी पापा काका, मीठा बोले मम्मी पापा काका, ठीक है। और मम्मी पापा काका के अलावा कौन बोलता है? आपके गुरुजी, शिक्षक। मैं सदैव ये चाहूंगा मेरा प्यारा विद्यार्थी कंफर्ट। देखो एक मेरे दिल की बात बता दूं आपको, है ना, सुबह सुबह, चलो मैं आपको एक मेरे दिल की बात, हकीकत में ये पर्सनल है एकदम। मैं जब से पढ़ाना चालू किया ना, या पढ़ता था ना, तो देखो भाई पढ़ाना तो देखो एक कर्तव्य है, ड्यूटी है, लेकिन मेरे को है ना एक चीज सदैव लगी है कि मेरा विद्यार्थी कंफर्ट होना चाहिए। सर ये क्या है, दो मिनट आपके टाइम लूंगा, अदर देन पढ़ाई बात है, लेकिन मुझे जच गई जो करनी चाहिए थी कि मेरा विद्यार्थी कंफर्ट हो, जब वो पढ़े ना घर पे वापस रिवाइज करे ना, तो उसको टॉपिक आए, उसका माथा नहीं दुखे, उसको दुख नहीं हो, दिक्कत नहीं हो। क्योंकि मैंने बहुत दिक्कत झेली थी भाई, क्लास में पढ़ के आते थे, समझ नहीं आता था, घर पे घोटते थे, फिर भूलते थे, फिर घोटते थे, फिर भूलते थे, फिर घोटते थे। तो ये सिलसिला आखिर वो कहता है साहब ये दुख का खत्म नहीं होता रे, ठीक है। तो मैंने सदैव अपने दिल दिमाग में एक चीज रखी है कि मैं ऐसे कुछ याद कराऊंगा, ऐसी ट्रिकें बनाऊंगा, ऐसे वर्ड बनाऊंगा, इतने प्यार से पढ़ाऊंगा, इतना इंस्पायर करूंगा, इतना मोटिवेट करूंगा, इतना इन्वॉल्व होकर पढ़ाऊंगा, इतना उसके दिलो दिमाग में जगह बना के पढ़ाऊंगा कि जब वो रिवीजन करे ना उसको मजा आए। और जब आदमी कंफर्ट होता है, उसको आनंद आता है, उसको क्लास से अच्छी लगती है, मैं आपको लिख के बता दूं उसका भविष्य सुनहरा होने वाला है।
और जिसको पढ़ने में जोर आता है ढंग से सुनना, जिसको पढ़ने में जोर आता है वो उधर यार नहीं यार माफ करना, ऐसे पढ़े से कभी पढ़ाई होती नहीं। किताबों से वो कहते हैं ना बे इंतहा मोहब्बत करनी पड़ती है, तो ये इनसे मोहब्बत करो, ठीक है। ये मेरे दिल की बात थी, बुरी लगे तो प्लीज <laughs> कोई नहीं, है ना, दो मिनट एक्स्ट्रा पढ़ा दूंगा कभी, कल दो घंटे पढ़ाया था ना यार, है ना। और अच्छी लगे तो एडप्ट करना। मैं सदैव ही चाहूंगा मेरा विद्यार्थी सुखी रहे, जब वो पढ़े ना तो उसको ये चीजें दुख नहीं दे यार। इसलिए मैं ये ट्रिकें बनाता हूँ, मम्मी पापा काका नहीं है ना, ये ट्रिकें बनाने का उद्देश्य ये है कि मेरा विद्यार्थी जब भी पढ़े तो वो दुखी नहीं हो यार। दो दुखी होना खराब बात है यार, कोई भी हो भाई, सिलेक्शन होना भगवान के हाथ में, कम से कम दुखी तो नहीं होना। हाँ चलो, अब ये इमोशनल बातें थी, इनका कोई महत्व नहीं है, लेकिन ये है कि बड़ा महत्व तो है, ठीक है। चलो, तो ये आपके मेटाबॉलिक है। एक और क्वेश्चन हो जाएगा, हाँ एक और क्वेश्चन हो जाए। चलो क्वेश्चन है, निम्न में से क्लिनिकल क्लिनिकल मेडिसिन के अंतर्गत आने वाले रोग हैं। अब भाई साहब जो एकदम नॉन पशुपालन से है वो क्या, क्या लफड़ा क्या है क्लिनिकल? अरे क्लिनिक तो सबने सुना ही है ना यार, क्लिनिक सब तो सुना ना, सबने सुना है क्लिनिक मतलब हॉस्पिटल। तो ऐसा कौन सा रोग है जिसमें क्लिनिक ले जाना पड़ेगा बताओ, है ना। अपन ने कहा सा बुखार आया पैरासीटामोल दे दे, आधे से ज्यादा डॉक्टर आजकल, ठीक है। लेकिन यदि उसका भयंकर पेट दुख रहा है, भाई साहब यूं लौटा रहा पेट घना दुख रहा पापा, तो उसको क्लिनिक ले जाते नहीं ले जाता पापा? और यदि उसका माथा दुख रहा है, ले बेटा आ गोली खाई ले, ठीक है। यदि उसका कान भी दुख रहा है तो भी जुगाड़ कर देते हैं, तेल गरम करके डाल देते हैं। लेकिन यदि उसका पेट दुखे ना, ऐसा लगे कि यार मर जाए, सीधा हॉस्पिटल भागते हैं, ठीक है। तो ऐसी कुछ बीमारियां हैं जो क्लिनिकल के तहत आती है, है ना। अब कौन सी है, लेट बी ऑप्शन। तो पहला ऑप्शन आपके सामने है एंथ्रेक्स। एंथ्रेक्स का बढ़िया टीका लगाओ, कहां जरूरत है क्लिनिक ले जाने की, ठीक है। हीमोरेजिक सेप्टिसीमिया, अब सुनो सर, ये तो मैंने सुना ही नहीं है, सुनना पड़ेगा भाई। अभी माहौल जमा है, अभी तुम्हारी संख्या है ना वो बढ़ नहीं रही है भाई, और सब्सक्रिप्शन बढ़ नहीं रहा है। जितने बच्चे यहाँ आते हैं उन सबको एक तो सब्सक्राइब करना चाहिए ताकि उनके पास नोटिफिकेशन आए, और एक उनको है ना शेयर भी करना चाहिए ताकि और बच्चा भी जुड़ सके। बाकी आपकी इच्छा, देखो मैं तो डायरेक्टली नहीं कहता हूं, मुझे अच्छा नहीं लगता है, है ना, लेकिन क्या करें, ये भी चीजें आजकल हो गई है ना, इन चीजों का भी थोड़ा महत्व हो गया है कि साहब ज्यादा बच्चा हो अच्छा हो, है ना।
तो करना पड़ता है। बाकी मैं तो एक ही चीज कहता हूँ, शेयर कर दिया करो, है ना। सब्सक्राइब लाइक तुम्हारे जचे तो करो, अच्छा लगे तो लाइक कमेंट करो, सब्सक्राइब करो, लेकिन शेयर जरूर करो, क्योंकि यार देखो कभी कभी कुछ अपने शेयरिंग से अच्छे भावना से काम हो जाता है। ध्यान रखना, टैलेंट से सिलेक्शन नहीं आता भाई, टैलेंट से सिलेक्शन आता तो मैं सबसे कम टैलेंटेड हूँ। आप जितने बच्चे देख रहे हैं आप सब मेरे से होशियार हैं, मैं बहुत नॉर्मल औसत प्रकार का विद्यार्थी हूँ, मैं टैलेंट बहुत कम है, है ना, मैं टैलेंटेड नहीं हूँ, मैं मेहनती बहुत हूँ, मैं मेहनत दबा के करता हूँ, लेकिन टैलेंट मेरे में बहुत कम है, दिमाग बहुत कम है, मैं बहुत औसत विद्यार्थी रहा हूँ और औसत ही हूँ, ठीक है। लेकिन मैं दिल का बड़ा साफ हूँ, ये मैं दिल वो कहता हूँ, छाती ठोक के कहता हूँ, मैंने आज तक किसी का बुरा नहीं चाहा और ना मैं बुरा चाहूंगा। मैं दिल से बहुत साफ हूँ, बहुत ईजी पर्सन हूँ, मतलब मैं किसी का बुरा चाहना, क्रिटिसाइज करना, आलोचना करना, ये मैंने सीखा ही नहीं है, ना मैं सीखना चाहता हूँ। मैं मस्त मौला जीना चाहता हूँ और हर एक का भला हो, कहना भगवान सबका भला करे, शुरुआत मेरे से करे, क्योंकि मैं मेहनत ज्यादा करूंगा। मैं सुबह पाँच बजे उठूंगा, रात को एक बजे तक सोऊंगा, है ना, बीच में काम करूंगा, ये सब करूंगा, ठीक है। तो ये चीजें थोड़ी सी जहन में मेरे को होनी चाहिए। अब कहेंगे गुरु जी यार सुबह सुबह थे तो ज्ञान दे दियो यार, है ना, जरूरी है, नहीं है क्या? जरूरी है, ज्ञान भी बहुत जरूरी है। खाली पढ़े से काम चलता तो दुनिया में बहुत लोग पढ़ते हैं। हाँ बताओ आंसर, बताओ ना, बताओ ना सर, आंसर बताओ ना सर। ओ तेरे चश्मा लगाओ ना सर, चश्मा लगाओ ना सर। भाई दिल अच्छा नहीं होता तो बताओ सुबह सुबह यहाँ फ्री में कौन माथा फाड़ता? दिल अच्छा नहीं होता तो सुबह सुबह यहाँ पे कौन माथा फोड़ी करता? दिल अच्छा नहीं होता तो मैं अपना कंटेंट क्यों किताब के तहत देता? दिल अच्छा नहीं होता तो उस किताब को क्यों पढ़ाता? तो दिल तो अच्छा है जी, दिल तो बच्चा है जी, और बच्चा रहे तो बढ़िया है। चलो लास्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, टाइम हो गया, साढ़े सात क्लास है यार। हम्म, तो इसका आंसर है कीटोसिस। कीटोसिस कैसे है, क्या है, तो अभी बच्चे जुड़ रहे हैं तो थोड़ा बच्चों को जोड़ो, है ना। संख्या हजार के आसपास है तो इसे दो हजार, तीन हजार, पांच हजार करो, कुछ रिकॉर्ड बनाओ क्लास का, है ना। मैं यहाँ पे रिकॉर्ड बना दूंगा टॉपिक का, आप बनाओ क्लास का, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही करेंगे क्योंकि आगे कक्षा है, ठीक है। हाँ चलिए, और भी है प्रिवेंटिव मेडिसिन की थ्योरी, ये देखो ये क्लिनिकल है, कल करेंगे, ये शब्दावली बहुत कुछ है, ठीक है। हाँ लेकिन उन्नीस तारीख भी आसपास है, ठीक है। इक्कीस जनवरी तक ऑफर है और उन्नीस जनवरी से बैच है। कई बच्चे ये पूछ रहे सर नया बैच कब बनेगा, तो उन्नीस जनवरी से आज कितनी तारीख हो गई, सोलह हो गई है, हाँ सत्रह अठारह उन्नीस, तीन दिन बाद बैच है, ठीक है। और इक्कीस जनवरी तक की ऑफर है, जिसमें उसी बैच को आप घर बैठे दो हजार रुपए में ऑनलाइन देख सकते हो और उसके अलावा ऑफलाइन तो ज्वाइन कर सकते हो। ऑफलाइन फीस कितनी शायद दस हजार होगी, मुझे एग्जैक्ट नहीं पता है। और किताब ये मार्केट में अब आ चुकी है, है ना, आजकल से मार्केट मिलना चालू हो, कल परसों मैं आपको लिस्ट बता दूंगा, मार्केट मिल जाएगी ये किताबें, आप ला सकते हो। इसी किताब से पढ़ाऊंगा मैं, प्रॉपर पूरा पढ़ाऊंगा किताब से। चलो ये कल करेंगे, है ना, उग्र रोग बहुत कुछ है, बहुत मैटर आपके लिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना करेंगे, एक्चुअली फिर आगे क्लास लेट हो जाएगी, ठीक है। मिलते हैं कल, तब तक के लिए okay, thank you, bye, all the best, सबा खैर।